नमस्कार दोस्तों मैं हूं रौसन और आप देख रहे हैं GKFS YouTube चैनल दोस्तों इस चैनल पे आपको प्रिविएस एर पेपर का डिसकसन मिल जाता है तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखें दोस्तों अज जो सीरीज हम डिसकस करें हैं वो है GKGS का रामबन जीहां दोस्तों अगर GKGS में महारत हासिल करना चाहते हैं तो एस सीरीज आपको जरूर फॉलो करना चाहिए और तीन लेक्चर अप तक अप्लोड हो चुके हैं तो चौथा लेक्चर है तो पहले के लेक्चर भी आप लोग जरूर देख लिएगा और इसमें हम क्या डिस्कस करते हैं तो विभिन परिछाओं में पूछेगे प्रस्ण को डिस्कस करते हैं जो कि DFCL, CZP, DTM, CGL सभी में महातपूर होगा क्योंकि हम इसको TCS से स्पेसल रखने की कोसिस करते हैं और PDF चाहिए तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल से जूर सकते ह और इसके अलाबा भी आप किसी एक्जाम का तयारी कर सकते हैं तो आप इसमें जो है जूर सकते हैं तो देखिए PDF टेलिग्राम चैनल पर मिल जाग और आपके पास भी देखिए कोई एक्जाम को कोस्टन पर होता है तो gkaffairs25 at gmail.com पर आप भेज सकते हैं तो question number 46 है जो कि य देख लीजिएगा अब देखिए निम्लकित में से किस ब्रिटिस बाइसराय के सासनकाल के दवरान परसी जो है चौरी चौरा घटना हुई थी तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि चौरी चौरा घटना जो है हुई कब थी तो देखिए एक क्रम आपको बताता 1920 में 1920 में महात्मा गांधी के दारा असायोग अंदुलन यानि कि non-cooperation movement जो है गांधी जी के दारा सुरू किया गया था ध्यान रखिएगा महात्मा गांधी के दारा 1920 में असायोग अंदुलन के सुरूआत की गई थी तो देखिए यहां पर भारती एक्रानती कारियों ने 5 फरवरी 1922 को ध्यान रखना है एक पुलिस अस्टेशन में जो है आग लगा दी गई जिसके कारण बहुत की जो है मिर्तु हो गई थी तो इस परज़ा से गांधी जी ने क्या किया असयोग अंदोलन को बापस ले लिया तो कई बाइर इकजाम में कोशन पूछे आते हैं कि किस घटना के बाद जो है महात्मा गानी ने सयोग अंदोलन को बापस ले लिया था तो चारी चारा घटना के बाद तो 5 फरवरी 1922 को चारी चारा के घटना गुरकपूर उत्तर परदेश में हुआ था तो इसको ध्यान रखेगा अब देखिए पूछा गया है कि उस समय जो है ब्रिटिस बाइसराई कौन थे तो ब्रिटिस बाइसराई दोस्तों उस समय थे लॉड एरिडिंग तो करेक्ट अंसर इसका ये सही होगा ध्यान रखेगा करेक्ट अंसर इसका ये सही होगा लॉड एरिडिंग लॉड एरिडिंग का कारिकाल 1921 से लेके 1926 तक रहा था तो 21 स पूछा आता है 1921 का मोपला विद्रोग तो ध्यान रखिएगा दोस्तो केरल के किसानों के द्वारा जो है 20 अगस्त 1921 को मोपला विद्रोग हुआ था इसको भी ध्यान रखिएगा बहुत important है question पूछे आ रहे हैं उसके देखे next question आपके सामने है कि भारत के किस परोशी देश को सियाम कहा जाता था देखे सियाम किस देश को कहा जाता था तो दोस्तों इसको correct answer है थाइलेंड तो थाइलेंड को जो है सियाम बोला जाता था इसको जरूर ध्यान रखिएगा और देखे लेंगवेज है इसका थाई तो थाई इसका वहासा है थाइलेंड का इसको ध्यान जाता था अब देखे माईप में यहाँ पर देख सकते हैं कि देखे बर्मा बोला जाता था मैनमार को इस तरह से अर्थ वह थायलेंड को सयाम बोला जाता था इसको जरूर ध्यान रखेगा बहुत इंपर्टेंड है और देखे हैं पर मैप जो है जरूर देखा कर दोस Qalarm array तो इस तरह से और इंडोनेसिया यह है, इंडोनेसिया और मलेसिया के बीच में देखिए, अस्टेट अफ मलक्का है, इसको जरूर ध्यान रखेगा, बहुत ही इंपोर्टेंट है, और यहाँ पर देखे, गल्फ अप सियाम है, तो इसको भी यहाँ गल्फ अप थाइलेंड य अगर पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत के पहले जो है, गवर्नर जर्रल कौन थे, तो लौड माउन्ट वेटन थे, लौड माउन्ट वेटन जो है, इसका करेक्ट अंसर होगा, लेकिन अगर बात करते हैं कि अंतिम ब्रिटिस गवर्नर भी अगर पूछा जाए, तो लौड मांट बेटन होगा और अंतिम गवर्नेर जनरल पूछा जाया है तो चक्रवर्ती राज गुपाला चारी होगा और अंतिम जो है भारतिये भी लगा दे तो चक्रवर्ती राज गुपाला चारी जी होगे तो इस तरह से आपको पत्रिकारता से जुड़े हुए हैं तो यानि कि जर्नलिजम है तो यह आपको इनका जनम 1973 में हुआ था और यह News Anchor है जर्नलिस्ट है और यह Managing Director और Rating-in-Chief है किसका तो Republic जो Media Network है उनके जो है यह Managing Director ही है तो अरनब गोस्वामी को देख लिए बहुत ही News में रहते हैं तो इस उजयंता पैलेस जो है कहां परस्तित है तो दोस्तो अगर तल्ला में स्तित है जो कि तृपूरा की कटल है तो correct answer इसका दी सही होगा अब देखे इसको आपको दिखाते हैं फोटो यह आपको उजयंता पैलेस जो है देखने को मिलता है जो कि तृपूरा अगर तल्ला में स् समराज का पूर्व साही महल तो इसको ध्यान रखेगा 1901 में महराजा राधा किसुर मानिक के द्वारा निर्मित किया गया था और उसका नाम रविंदनाथ टेगोर के द्वारा दिया गया था और 2011 तक इसमें राज बिधान सभा थी बरत्मान में यह तिरपूरा का राज संग्राले है तो उजनता पैलेस में क्या है तिरपूरा का राज संग्राले है तो इसको भी ध्यान रखेगा जो कि अगर तल्ला में अस्थीत है Next question आपके सामने है कि Santos Trophy का संबन्द किस भारती खेल से संबन्धीत है तो देखे, Santos Trophy football से संबन्धीत तरृनामेंट है और भारत का सबसे परतिष्ठित football tournament माना जाता है इसको भी धियान रखिएगा अब देखे, आपको football को तो मैंने बताया कि Santos Trophy इससे संबन्धीत है उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि Cricket का कई बार पुछा आता है जैसे कि इरानी ट्रोफी, देफधर ट्रोफी, दिलिप ट्रोफी उसके बाद रंजी ट्रोफी तो इस तरह के ट्रोफी जो है आपको Cricket से देखने को मिलते हैं। उसके नेक्स्ट कोशन है कि भारत सरकार का एक जो है एप लॉंच किया गया था उमंग एप तो उमंग एप का पूरा नाम क्या है फूल फॉर्म आपको उमंग एप का बताना है तो इसका पूरा नाम है उनिफाइड मोबाइल अप्लिकेशन फॉर निव एज गवर्नेंज अब देखे इसको ओफिसल वेबसाइट से इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूँ देखे एबाउट के सक्षन में जाएगा उमंग एप में आपको यह देखने को मिलता है इनिफाइड मोबाइल अप्लिकेशन फॉर निव एज गवर्नेंज जो की इसका फूल फॉम है इसका मतलब यही है कि पूरे जो है सेटिजन्स के लिए पूरे जो है गवर्मेंट सर्विस जो की चाहे सेंटरल लेबल का हो चाहे लोकल लेबल का हो इस आप पे आपको सर्विस मिल जाएगी जो की Ministry of Electronics and Information Technology के द्वारा डिवलप किया गया है Unified Mobile Application for New Age Governance Next question आपके सामने है कि कंप्यूटर के संदार में VPN का पूरा नाम बताना है तो देखे VPN आप लोग आई होप चलाए होंगे क्योंकि मैं तो इसको देखे चलाता था College Life में तो इसका जो पूरा नाम था Virtual Private Network तो VPN इसको जानते हैं तो इसमें देखे basically होता क्या है कि आपको जो है डेटा को जो है यहाँ पर encrypt करता है और सुरच्छित रखता है तो VPN Virtual Private Network है तो इसमें आपको ध्यान रखना है correct answer इसका ए होगा Virtual Private Network उसके देखे next question है कि जानबरों के उस जोड़े की पहचान करें जो केरल के राज्य परतिक का हिस्सा है यानि कि केरल राज्य का जो है estate emblem है उसमें कौन सा जो है pair of animal है तो pair of elephant है अब देखे केरल का जो इहां पर जो estate emblem है इस तरह से देख सकते हैं दो हाथ ही हाँ पर है सत्य में वजयते लिखा हुआ है और यहाँ पर भारत का प्रतीक चिन है और देखे गवर्मेंट आफ केरल जो है यहाँ पर लिखा हुआ है इस तरह से आप देख सकते हैं तो दो हाथी इसमें है तो यादनी की हाथियों का जोड़ा है केरल के अस्टेट जो है इंबलम में तो इसको भी ध्यान रखियेगा का जब फूल फोम जानेंगे तो आप पता कर पाएंगे कि यह किसानों के लिए था तो करेक्ट अंसर यहाँ पर 20 होगा यानकी कालिया योजना यानकी किर्सक असिस्टेंट करके कुछ नाम है तो इसको ध्यान रखियेगा तो उड़िसा सरकार के द्वारा योजना सुरू क जो है असिस्टेंट for livelihood and income augmentation कालिया स्कीम इसका पूरा नाम है तो इसमें जो है किर्सक को जो है यहाँ पर जो है गरीबी दूर करने के लिए योजना सुरू की गई थी तो इसको उड़िसा के द्वारा जो है सुरू किया गया था इसको आराम से जो है देख सकते हैं उसके देखिए उस नदी की पहचान करें जिसने संजुक्त राज अमेरिका की एरिजोना राज में तो संजुक्त राज अमेरिका में 50 राज हैं इसमें एक राज एरिजोना में Grand Canyon का निर्मान किया था तो देखिए कोला रेडो नदी इसका correct अंसर होगा correct उत्तर इसका D होगा ध्यान रखिएगा एरिजोना अस्टेट में जो है जो कि अमेरिका का एक राज है तो इसमें Grand Canyon का निर्मान किस नदी के द्वारा किया था तो कोला रेडो नदी के द्वारा किया था इसको ध्यान रखिएगा उसके देखिए next question आपके सामने है कि गोपाल कृष्ण गोखले निमल्कित में से किस कॉलेज के प्रोफेसर थे तो देखिए जब politics में आने से पहले यह आपको फर्गसन कॉलेज पूने के यह आपर प्रोफेसर थे तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा तो इसका correct उतर होगा बी फर्गसन कॉलेज पूने के प्रोफेसर थे गोपाल कृष की भी अस्थापना की थी तो servants of India society की अस्थापना गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा ही किया गया था तो ये भी ध्यान रखना है और politics में आने से पहले 1902 तक ये फर्गुशन कलेज पूने के प्रोफेसर थे तो इसको ध्यान रखिएगा अब देखें next question आपके सामने है कि नुनखित में से किस देश से भारत जो है सरवाधिक मातरा में पाम तेल यानि कि ये ताल का तेल इसको बोलते है हिंदी में ताल का तेल जो है आयात करता है तो correct उत्तर होगा इसका डी मलेसिया से जो है ये सबसे जादा जो है पाम का तेल जो है यानि कि ताल का तेल ज तो अपना प्यारा देश भारत है क्योंकि यहाँ टेल सबसे सादा ओदा कन्जूम किया जाता है अब देखें, अगर टेल सबसे सादा कन्जूम किया जाता है तो उसमें भी Palm Wyeol होता है उसमें भी Palm Wyeol का 55% पूरे वेजnehटीन यहाँ पर उपयोग किया जाता है और देखिए Palm जो वाइल होता है उसे हम बनाते क्या है तो देखिए Bio-Fills बनाते हैं, Detergent बनाते हैं, Cosmetics बनाते हैं तो यानि कि इसका बहुत सारा Ease होता है तो इसलिए हम पाम वाइल का इंपोर्ट भारी मात्रा में करते हैं इसको ध्यान रखेगा अब देखिए Palm वाइल होत सबसे आदा फिर Malaysia फिर Thailand, Columbia फिर Nigeria इस तरह से जो है यानि कि दो तीन कंट्री आपको ध्यान रखना है Indonesia, Malaysia और Thailand जो है यहाँ पर Palmwell का सबसे आदा जो है producing countries है इसको ध्यान रखेगा बहुत ही important है उसके देखें next question है कि CEDEC का पूरा नाम क्या है जो कि Indian Autonomous Scientific Society है जो कि operate करता है Ministry of Electronics and Information Technology यानि कि मीटी के अंतरगत एक काम करता है तो देखें CEDEC का पूरा नाम ही आपसे पूछा गया है तो देखें इसका जो पूरा नाम है दोस्तों वो है Center for Development of Advanced Computing यानि कि अगर कुल मिला के हम बात करते हैं तो एस Super Computing Mission में जो है भारत का योगदान दे रहा है यानि कि Super Computer बनाता है CEDEC तो द्यान रखेंगा और इसका पूरा नाम है Center for Development of Advanced Computing इसको द्यान रखेंगा जो कि मीटी के अंतरगत आता है यानि कि Ministry of Electronics and Information Technology के अंतरगत आता है इसको द्यान रखेंगा बहुत ही important है उसका देखें नेक्स्ट कोशन है कि नेमलखित में से किस वर्स में पूर परधान मंतरी अटल बिहारी बाजपेई ने पाकिस्तान में एक सीखर समयलन में भाग लेने के लिए दिल्ली लहर बस सर्विस की सेवा ले थी तो देखें भारत के जो लीडर्स होते हैं और भारत के आमनागरिक भी चाहते हैं कि हमारी पाकिस्तान से जो है जो है दोस्ती रहे पाकिस्तान से जो है हम चाहते हैं कि सांती रहे पाकिस्तान के साथ लेकिन पाकिस्तान के जो लीडर्स होते हैं वो कभी नहीं चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान के रिष्टे अच्छे रहें क्योंकि उनकी फिरदाल गलेगी तो देखे भारत की लाखे कोशिसों के बाब जूद भी पाकिस्तान के लोग में नहीं कहुंगा पाकिस्तान के नेता यहां पर उक्साते रहते हैं और आए दिन कुछ अथनकवादी घटनाएं यहां पर भारत में करवाते रहते हैं तो जिस बज़ा से महल ठीक नहीं रहता है लेकिन यहां पर भारत के जो पूर्व जो परधान मंतरी थे अटल बिहारी बाजपेई जी तो उनकी एक जो है नजरिया था कि पाकिस्तान के साथ जो है रिष्टा अच्छा रखें इसलिए उन्होंने जो है एक बस सर्विस शुरू किये थे सदा ए सरहद के नाम से सदा ए सरहद के नाम से और इसी कड़ी में जो है 19 फरवरी 1999 को ध्यान रखना है 19 फरवरी 1999 को इन्होंने जो है पाकिस्तान पहुंचे थे जो है दिलील लोहर बस सर्विस के दोरा जो है एक सम्मिट में भाग लेने के लिए तो 1999 इसका सही उत्तर होगा correct उत्तर होगा तो इसको स्वियर कर सकते हैं कर दिजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो थैंकि दोस्ते इतना ही धन्यवाद